दोस्तों आज five days banking पे जो है एक डेवलपमेंट हुआ है। पहले सुबह सुबह क्या हुआ कि एक मैसेज आता है जिसमें कि ये बताया जाता है कि five days week banking जो है होने वाला है और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने, गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव कर दिया है। तो शुरू शुरू में तो ये मैसेज जो है फेक मैसेज लग रहा था। मैं आपको मैसेज दिखाना चाहता हूँ जो आप यहाँ भी देख सकते हैं। मैं इस मैसेज को आपको पढ़ के बताता हूँ और आप यहाँ पे भी उसको पढ़ सकते हैं। बिग ब्रेकिंग न्यूज़ करके ये मैसेज आता है कई ग्रुप्स में और इसमें लिखा जाता है कि we are pleased to inform all comrades that in alignment with the memorandum of understanding signed and subsequent recommendation by the Indian Bank Association I B A, the cabinet has granted approval for an amendment to the Negotiable Instrument Act. This amendment under Negotiable Instrument Act for the banking holidays is slated to be effective from January first two thousand twenty-four. मतलब कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में इसको मॉडिफाई करके गवर्नमेंट ने as per the approved amendment commencing from the aforementioned first, third and fifth Saturday. दोस्तों ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट सेकंड नहीं, यहाँ पे third and fifth Saturday of every month will be designated as official holiday for banks. This development endorsed by the cabinet not only reflects a pivotal step in the implementation of the twelfth bipartite settlement but also acknowledges the evolving need and the dynamic of the banking sector. The inclusion of these additional holidays aims to enhance the well-being and the work-life balance of the banking professional. तो दोस्तों ये मैसेज सुबह पढ़ के तो एकदम फेक मैसेज लग रहा था क्योंकि इसमें फर्स्ट, थर्ड एंड फिफ्थ की बात की गई है, इसमें फोर्थ की बात नहीं की। वहाँ मैंने जो बोला कि आप ध्यान दीजिएगा सेकंड नहीं है तो फोर्थ भी नहीं है। तो ये मैसेज पूरी तरह से फेक ही लग रहा है और फेक भी है। लेकिन इसके बाद जो एक डेवलपमेंट शाम को मिलता है, मुझे पता चलता है कि एक financial express में भी आज न्यूज़ में छपा हुआ था, जिसको आप यहाँ देख सकते हैं। ग्यारह तारीख ये आज के ही डेट का financial express का ये पन्ना है, जिसमें आप लेफ्ट साइड में कॉर्नर में देख सकते हैं कि एक न्यूज़ छपी है। वो न्यूज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ। इस न्यूज़ में दोस्तों लिखा हुआ कि five day work week for the bank staff likely from January one. तो इन्होंने और अंदर क्या लिखा है आप उसको भी जान लीजिए। The government is believed to have decided to allow the five days working week in banks from January one. तो इन्होंने जो लिखा है कि मतलब ये माना जा रहा है कि गवर्नमेंट ने जो है कि एक जनवरी से five days week banking को लागू करने के लिए मतलब सहमत हो चुकी है। और उन्होंने आगे लिखा हुआ है कि last week M O S for finance Bhagwat Karad जो हैं told parliament about the proposal being received from the Indian Bank Association. मतलब जो फाइनेंस स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भगवत कराड़ जी ने इसको बताया था राज्यसभा में, जिसमें उन्होंने वीडियो बनाया था कि उसमें बीजेपी के ही मंत्री ने बीजेपी से ही state minister finance state minister से सवाल किया था कि क्या आपको ऐसा कोई प्रपोजल जो है आपको रिसीव हुआ है और क्या ये कब होने जा रहा है। तो इस पर इन्होंने बताया था कि हाँ हमको रिसीव हुआ है।
तो दोस्तों ये न्यूज़ जो पहला मैसेज आता है वो तो मैसेज जो है वो फेक लगता है, लेकिन financial express के न्यूज़ को हम थोड़ा सा इसको मान सकते हैं कि ये कहीं ना कहीं थोड़ी खबर जो है ये सही हो सकती है कि फर्स्ट जनवरी से five days week banking मिल सकती है। ये सही इसलिए हो सकती है क्योंकि लास्ट टाइम भी इन्होंने जो है कि एक हफ्ते के पहले मीटिंग के पहले जब मीटिंग का जब डेट आ गया था दिसंबर में सात दिसंबर को, तो उसके पहले ही इन्होंने एक वीक पहले ही बता दिया था कि memorandum of understanding M O U जो है iba और बैंक यूनियन ufbu के बीच में साइन हो सकता है। तो इनकी जो खबर थी बहुत ही पक्की खबर थी और उस दिन हम लोगों ने लाइव सेशन में भी ये देखा था कि ठीक बारह बजे से पहले जो है एम ओ you sign हो जाता है। तो ये एम ओ you sign होता है और, और इन्होंने अपने खबर में ये भी लिखा था कि इनके पास चार ऐसे विश्वसनीय सूत्र हैं जो कि मीटिंग में शामिल हैं, ऐसे लोग उस मीटिंग के पार्ट हैं, और उन्होंने बताया था कि सात तारीख को जो है प्रपोजल साइन हो जाएगा। तो वो एकदम हंड्रेड परसेंट इनकी पक्की खबर निकली थी। तो क्या ये माना जा सकता है कि जो इन्होंने अभी खबर दिया है कि गवर्नमेंट जो है मान रही है कि एक जनवरी से जो है कि five days week banking ये दे सकते हैं, तो ये खबर भी शायद सही हो जाएगा। दोस्तों उन्होंने अपने financial express के आप पुराने भी इसमें आर्टिकल में देख सकते हैं, उन्होंने उस समय भी लिखा था कि जो five days week banking होगी या तो एम ओ you sign होने के साथ ही सात दिसंबर को साइन हो जाएगा और या तो फिर उसके एक हफ्ते के बाद या मिड दिसंबर तक जो है उसका भी अनाउंस गवर्नमेंट कर देगी। तो मुझे लगता है कि इसी वीक में या फिर नेक्स्ट वीक में जो है ये गवर्नमेंट अनाउंस करेगी और एक जनवरी से जो है five days week banking हमको मिल सकता है। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए।